जय माता दी मित्रों, 12 साल बाद बृहस्पति का राशि परिवर्तन होने जा रहा है। जी हाँ मित्रों, 12 साल बाद बृहस्पति देव मेष राशि से निकलकर वृषभ राशि के अंदर गोचर करने जा रहे हैं। इसका प्रभाव मिथुन राशि पे क्या पड़ेगा, अच्छा पड़ेगा, बुरा पड़ेगा, इस कार्यक्रम में डिटेल में चर्चा करने वाले हैं। जय माता दी, मेरा नाम पंडित प्रकाश जोशी, स्वागत है मेरे यूट्यूब और फेसबुक चैनल Astro aaj में। मित्रों, 1 मई 2024 को बृहस्पति का राशि परिवर्तन होने जा रहा है, यानी मेष राशि में अभी तक बृहस्पति विराजमान थे, अब वहां से वृषभ राशि की ओर जा रहे हैं। हालांकि वृषभ राशि में आ, देखा जाए तो बृहस्पति मध्यम रहते हैं, शुक्र की राशि है, यहाँ पर ज़्यादा पावरफुल नहीं रहते हैं। फिर भी मिथुन राशि पे इसका क्या प्रभाव पड़ेगा? मिथुन राशि से ये बारहवें चले गए हैं। जी हाँ, बारहवें चले गए हैं, बारहवें भाव में ये ट्रांजिट है, जैसा कि आप कुंडली में भी देख रहे हैं कि बृहस्पति बारहवें में आपकी राशि से, और 1 मई 2024 से लेकर और 29 मार्च 2025 तक ये यहीं पर रहने वाले हैं। और शास्त्र के अनुसार लिखा है, शास्त्र में लिखा है द्वादशे गोचरा जीवा मिश्रित फलदायका। जी यहाँ पर बृहस्पति जब भी मिथुन राशि से बारहवें ट्रांजिट करते हैं तो आपको मिश्रित फल देंगे, यानी आपको अच्छा भी फल मिलेगा, बुरा भी फल मिलेगा। उसके बारे में चर्चा कर लेते हैं। सबसे पहला देखा जाए तो कोर्ट केस या पुराना जो पेंडिंग फैसला है करियर से संबंधित, या कोई भी सरकारी कोई फैसला, कोई काम आपका रुका हुआ है, तो बारहवें क्योंकि बृहस्पति पहुंच गए हैं तो जल्दी से जल्दी आपका ये काम निपटाने वाले हैं, चाहे कोर्ट से संबंधित हो या सरकारी कोई फाइल रुकी हुई हो, तो बारहवें में जब भी बृहस्पति पहुंचेंगे तो उसमें आपको लाभ मिलेगा। साथ ही साथ जो मिथुन राशि के जो विद्यार्थी हैं, जो विद्या करते हैं, जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए ये गोचर बहुत अच्छा है, उनको अच्छे अंक की उम्मीद लगेगी, क्योंकि बृहस्पति बारहवें में विद्या के लिए अच्छा होता है। और जो लोग मेडिकल के प्रोफेशन में है, वकील वकील या वकालत है, करते हैं, कानून से संबंधित प्रोफेशन में है, मीडिया से संबंधित प्रोफेशन में, वाणी से या कला से संबंधित प्रोफेशन में, उनके काम में बहुत अच्छी खासी वृद्धि, उनके पद में बहुत अच्छा लाभ जब बृहस्पति बारहवें में बैठते हैं। साथ ही साथ मिथुन राशि वाले कई लोगों की विदेश की यात्रा बनेगी, लंबी दूरी की यात्रा भी बृहस्पति बारहवें में बैठकर देंगे। अब इसमें बुरा क्या है, तो बुरा देखा जाए तो संतान की तरफ से आपको टेंशन रहेगी, संतान से वाद विवाद रहेंगे, संतान हो सकता थोड़ा बीमार रहे, ये थोड़ा सा परेशानी है। साथ ही साथ झूठे आरोप कोई व्यक्ति लगा सकता है, ये थोड़ा सा आपको टेंशन भी बारहवें बृहस्पति देने वाले हैं। गुरु की मित्रों तीन दृष्टियां होती है, पांचवी, सातवीं और नौवीं। तो गुरु की पांचवी दृष्टि से देखा जाए, ये जो बारहवें भाव में बृहस्पति बैठे हैं और बृहस्पति बारहवें भाव से और दसम भाव में इसकी चतुर्थ भाव में पांचवी दृष्टि है। चतुर्थ भाव में दृष्टि होने से कहीं ना कहीं आपको मिश्रित फल मिलेगा। ये जो दृष्टि है ये मिश्रित फलदायक है, यानी कि जहां पर वाहन भूमि का आपका योग बनता है, घर के अंदर कोई मांगलिक काम बनेगा, सदस्यों का कुछ अच्छा होगा। वहीं पर माता पिता को हेल्थ के इशू भी रहेंगे, यानी कि अच्छा भी और बुरा भी है। गुरु की जो सातवीं दृष्टि है वो आपके छठे भाव में, जहां आठ नंबर लिखा है वहां पर आपकी सातवीं दृष्टि है, तो ये करियर के लिए बहुत अच्छी है। पद प्रमोशन के आपके योग बनेंगे, साथ ही साथ आय में वृद्धि होगी, आपको बड़ी पोस्ट मिल सकती है। तो ये जो दृष्टि है ये 29 मार्च 2025 तक आपको बहुत अच्छा फल देने वाली है। साथ ही साथ बृहस्पति की नौवीं दृष्टि के बारे में बात करें तो वो आपके अष्टम भाव में, ये जी जहां दस नंबर लिखा है वहां पर है। तो भाई ये जो दृष्टि है इस पे आपको कंट्रोल करना पड़ेगा, अपने आप पे, अपने आप पे संयम रखना पड़ेगा, नहीं तो बुरी आदतें कोई दोस्त आपको पे लगा सकता है, शराब, सिगरेट, तंबाकू की आपको आदतें लग सकती है। याद रखिएगा, अपने शरीर को आप ख़राब कर सकते हैं और इसलिए आपको अपनी बुरी आदतों पे कंट्रोल करना है। जो बारहवें बृहस्पति की जो अष्टम दृष्टि है ये आपके लिए अच्छी नहीं है, तो मन को कंट्रोल करने की ज़रूरत है, अपने पे नियंत्रण करने की ज़रूरत है, योगा, एक्सरसाइज, जिम करने की आपको ज़रूरत है, क्योंकि यह आठवीं दृष्टि बुरी आदतें डाल सकती है। तो मित्रों ये था मिथुन राशि पे आ, पे बृहस्पति के ट्रांजिट का प्रभाव। और ज़्यादा डिटेल में आप जानना चाहते हैं, क्योंकि कहा जाता है ना मित्रों, जन्म पत्रिका हर कोई बाचे, कर्म ना बाचे कोई। आपने क्या कर्म किए हैं उसके अनुसार भी आपको अच्छा रिजल्ट मिलता है। हम तो अच्छा बताते ही बताते हैं, कहा जाता है ना जन्म पत्रिका हर कोई बाचे, कि जन्म पत्रिका तो हर कोई बता देता है, कर्म ना बाचे कोई। आपने क्या कर्म किए हैं उसके अनुसार ही भाई मित्रों आपको फल मिलेगा। बाकी कुंडली तो अच्छा और बुरा दोनों ही कह रही है। अब इसके लिए आपको क्या करना है, seven two one zero one two four two eight nine मेरा व्हाट्सएप नंबर आ रहा है, इस पर आप अपनी कुंडली टेलीफोनिक दिखा सकते हैं, छोटा सा शुल्क दे के दिखा सकते हैं और अपने उपाय ले सकते हैं। तो मित्रों इस कार्यक्रम में बस इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त, जय माता दी।